Hello everyone, welcome back to my channel and मैं हूं दीपा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिला के पैरों को देखकर हम ये पता लगा सकते हैं कि गर्भ में बेटा पल रहा है या फिर बेटी पल रही है। आखिर वो कौन से कारण हैं जिनसे प्रेग्नेंट महिला के पैरों में सूजन आ जाता है, उनके हाथों में और चेहरे में सूजन क्यों आ जाता है, इस सूजन से राहत पाने के क्या उपाय हैं, ऐसा हम क्या कर सकते हैं जिससे ये सूजन थोड़ी सी कम हो सकती है और इससे हमें राहत मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करें। दोस्तों, कई लोगों के द्वारा कहा जाता है या फिर हमारे बड़े बुजुर्ग महिलाओं के द्वारा कहा जाता है कि यदि प्रेग्नेंट महिला के पैरों में सूजन होता है तो गर्भ में पल रहा बेबी बेटा होता है। या फिर कुछ लोगों के द्वारा ये भी कहा जाता है कि यदि आपके पैरों में राइट साइड के पैर में स्वेलिंग है तो आपके गर्भ में baby boy पल रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, ये युग एक वैज्ञानिक युग है जिसे हम कहीं सुनी बातों को नहीं मानते, बिना वैज्ञानिक तर्क के हम किसी भी बात को नहीं समझना चाहते या फिर नहीं मानते हैं। तो पहले हम प्रेग्नेंट महिला के पैरों में होने वाली सूजन का रीज़न पता करते हैं कि ऐसे कौन-कौन से रीज़न हैं जिनके कारण आपके पैरों में स्वेलिंग आ जाती है। फ्रेंड्स, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर प्रेग्नेंट महिला के पैरों में स्वेलिंग हो, क्योंकि कुछ महिलाओं के पैरों में स्वेलिंग होती है और कुछ प्रेग्नेंट महिलाओं के पैरों में स्वेलिंग नहीं होती है। ऐसा इसलिए होता है कि कुछ महिलाएं स्ट्रांग होती हैं जो बेबी के वेट को अच्छे से मेंटेन कर लेती हैं, उनके पैरों में ज़्यादा जोर नहीं पड़ता। लेकिन कुछ महिलाएं उतनी स्ट्रांग प्रेगनेंसी के वक्त नहीं होती हैं, बेबी का वेट जब बढ़ रहा होता है इसलिए आपके पैरों में ज़्यादा भार पड़ता है, जिसके कारण आपके पैरों में स्वेलिंग हो सकती है। यदि आप प्रेगनेंसी के बाद ज़्यादा देर तक खड़ी रहती हैं तो भी आपके पैरों में स्वेलिंग हो सकती है। यदि आप प्रेगनेंसी में कैफीन का इंटेक ज़्यादा लेती हैं, यानी प्रेगनेंसी में आप चाय, कॉफ़ी या कोल्ड ड्रिंक का सेवन ज़्यादा करती हैं तो इससे भी आपकी बॉडी में, हाथों में, पैरों में या फिर चेहरे में स्वेलिंग हो सकती है। कभी-कभी आपके सोडियम के ज़्यादा इंटेक से भी आपके पैरों में सूजन हो सकती है। सोडियम आप नमक के द्वारा लेती हैं, यदि प्रेगनेंसी में आप नमक ज़्यादा खाती हैं तो आपके पैरों में स्वेलिंग हो सकती है। दोस्तों, प्रेगनेंसी में हार्मोनल चेंजेस के कारण भी आपके बॉडी में सूजन हो सकता है। हार्मोन्स आपके मसल्स को सॉफ्ट करते हैं, जिसके कारण आपके पैरों के मसल्स भी सॉफ्ट होती हैं और भार पड़ने के कारण उनमें स्वेलिंग आ जाती है। कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के वक्त बीपी की प्रॉब्लम होती है, जिसके कारण उन्हें स्वेलिंग आ सकती है। यदि आपको हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो स्वेलिंग आप में एक नॉर्मल बात है। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि इसके उपाय क्या हैं जिससे आप इस स्वेलिंग को थोड़ा कम कर सकती हैं, इससे आप राहत पा सकती हैं।
तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के समय आप ज़्यादा खड़े होने वाले काम ना करें, जिससे कि आपका ब्लड फ्लो पैरों की तरफ ज़्यादा ना हो और आप में स्वेलिंग भी कम रहे। कैफीन और सोडियम का इंटेक आप कम करें, इससे भी आपकी स्वेलिंग में थोड़ी राहत मिलेगी। प्रेगनेंसी के चौथे महीने से आप अपनी स्लीपर को चेंज करके थोड़ी ढीली स्लीपर लें, जिससे आपको सूजन में ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो, आपके पैरों में कोई निशान ना बने या फिर आपके पैरों में ज़्यादा चप्पल के कारण दबाव ना पड़े और ब्लड फ्लो होता रहे। जब भी आप लेटते हैं या फिर सोते हैं तो उस समय आप अपने पैरों के नीचे एक सॉफ्ट तकिया रखें, इससे भी आपके पैरों की सूजन में थोड़ी बहुत राहत मिलेगी। यदि आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें बहुत देर तक बैठे रहना है तो ऐसे में थोड़ी-थोड़ी देर में उठकर आप टहल लें और उसके बाद फिर अपना काम कर सकते हैं। या फिर ज़्यादा खड़े होने वाले काम कर रहे हैं तो उसमें आप थोड़ी-थोड़ी देर में बैठ सकती हैं, इससे स्वेलिंग ज़्यादा नहीं होने पाएगी। दोस्तों, अक्सर प्रेगनेंसी में आपका वेट गेन हो जाता है, पर कोशिश करें कि ज़्यादा वेट गेन ना हो, क्योंकि सारे वेट का भार आपके पैरों पर पड़ता है और जिससे स्वेलिंग हो जाती है। दोस्तों, प्रेगनेंसी में अक्सर आपका हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, जिसके कारण आपकी बॉडी में सूजन हो सकता है। दोस्तों, मेरी प्रेगनेंसी के टाइम भी जब मेरा बेटा पेट में था तब मेरा हीमोग्लोबिन कम हो गया था, जिसके कारण मेरे शरीर में भी सूजन आ गया था। बट फ्रेंड्स, अपनी डाइट ठीक कर लेने के बाद और डॉक्टर की दवाइयाँ लेने के बाद मेरा हीमोग्लोबिन सही हो गया था, जिसके कारण स्वेलिंग थोड़ी कम हुई थी। लेकिन फ्रेंड्स, मेरे दोनों प्रेगनेंसी में मेरे पैरों में सूजन नहीं आया था। मेरी बॉडी में सूजन था लेकिन पैरों में सूजन नहीं था, और बेटी के वक्त बॉडी में भी सूजन नहीं था, क्योंकि उस समय मेरा हीमोग्लोबिन सही था। तो फ्रेंड्स, ऐसे बहुत से कारण होते हैं जिनके कारण आपके पैरों में सूजन हो सकती है, आपकी बॉडी में सूजन हो सकती है, चेहरे पे या हाथ पे सूजन हो सकती है। इन सारी चीज़ों का आपके गर्भ में beta ya beti होने से कोई रिलेशन नहीं है। दोस्तों, आप भी मेरी तरह अपना प्रेगनेंसी एक्सपीरियंस शेयर कर सकती हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और बताएं कि आपकी प्रेगनेंसी में आपके पैरों में स्वेलिंग का आपको क्या एक्सपीरियंस मिला, जिससे दूसरी प्रेग्नेंट लेडीज़ इससे एक्सपीरियंस ले पाएंगी, नॉलेज ले पाएंगी और ज़्यादा अपनी प्रेगनेंसी के बारे में जान पाएंगी। उम्मीद है वीडियो में बताई गई बातें आपको यूज़फुल लगी होंगी। अगर यूज़फुल लगी हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, आपका एक लाइक हमारा उत्साह और बढ़ाता है। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।